हम बात करने जा रहे हैं उस एक्ट्रेस के बारे में जिन्होंने कम समय में ही बहुत कुछ हासिल कर लिया और दर्शकों के दिलों में छा गई। तो हम बात कर रहे हैं Bhumi Pednekar की। उन्होंने अपने एक के बाद एक हिट फिल्मों की वजह से बहुत कम समय से ही अपना नाम लोकप्रिय अभिनेत्रियों की लिस्ट में शामिल कर लिया है। भूमि ने अभिनय की शुरुआत करने से पहले कुछ समय तक यशराज फिल्म्स में एक असिस्टेंट कास्टिंग डायरेक्टर के रूप में काम किया था। इसके बाद उन्होंने फिल्मों की दुनिया में अभिनय करने का फैसला लिया था। Bhumi Pednekar ने साल 2015 से अपने व्यवसाय जीवन की शुरुआत की थी। उन्होंने फिल्म Dum Laga Ke Haisha के साथ अपने अभिनय की शुरुआत की थी, जिसे लोगों ने बहुत प्यार दिया था। इसके बाद उन्होंने टॉयलेट एक प्रेम कथा, शुभ मंगल सावधान, सांड की आंख, बाला जैसी बड़ी-बड़ी फिल्मों में अभिनय करके अपनी लोकप्रियता को दिन प्रतिदिन बढ़ाया है। उन्होंने अपने अभिनय की वजह से बहुत से अवार्ड्स को अपने नाम किया है। Bhumi Pednekar का जन्म 18 जुलाई उन्नीस सौ नवासी को मुंबई में हुआ था। भूमि के पिता का नाम सतीश था, जो अब इस दुनिया में नहीं है। भूमि की मां का नाम सुमित्रा है। भूमि की एक जुड़वा बहन भी है जिनका नाम समीक्षा है। समीक्षा पेशे से एक लॉयर हैं। भूमि ने अपने स्कूल की पढ़ाई आर्य विद्या मंदिर स्कूल जुहू मुंबई से पूरी की थी। इसके बाद उन्होंने Whistling Wood International Institute of Film Communication and Media Arts Mumbai से कॉलेज की पढ़ाई पूरी की। इस कॉलेज में भूमि को एक बार कम हाजिरी की वजह से कुछ समय के लिए निकाल दिया गया था। साल 2015 से उन्होंने अपने अभिनय के करियर को ध्यान देने का सोचा था और उसी साल उन्होंने हिंदी फिल्मों में अपना डेब्यू भी किया था। भूमि की डेब्यू फिल्म का नाम Dum Laga Ke Haisha था। इस फिल्म के निर्माता शरत कटारिया थे और फिल्म में भूमि ने आयुष्मान खुराना के साथ अभिनय किया था। इस फिल्म में भूमि ने एक मोटी लड़की का किरदार अभिनय किया था, जिसे उसके वजन की वजह से उसका पति यानी आयुष्मान खुराना उन्हें पसंद नहीं करते। इस फिल्म के लिए भूमि को लगभग अपना 12 किलो वजन बढ़ाना पड़ा था। ये एक रोमांटिक ड्रामा फिल्म थी। फिल्म की क्रिटिक ने बहुत तारीफ की थी और खासकर Bhumi Pednekar के अभिनय की तारीफ सबसे ज्यादा हुई थी। फिल्म को दर्शकों ने बहुत पसंद किया था और इसी के साथ एक लो बजट फिल्म होने के बाद भी फिल्म ने कुल इकहत्तर पॉइंट पिचासी करोड़ की कमाई के साथ अपना नाम हिट लिस्ट में शामिल किया था। इस फिल्म के रिलीज तक भूमि ने अपना वजन कम भी कर लिया था और अपने सोशल मीडिया पर वो अपने फैंस को टिप्स भी बताती रहती थी। इस फिल्म में भूमि द्वारा किए गए अभिनय की वजह से उन्होंने कई सारे अवार्ड्स को अपने नाम किया था। उसी साल Bhumi Pednekar को वाई फिल्म्स की mini web series man world में देखा गया था। इसके बाद सितंबर 2015 में ही भूमि को यूट्यूब पर जेंडर असमानता के बारे में 4 भाग के सीरियल के प्रीमियर में देखा गया था, जिसमें उनके साथ अभिनेत्री परिणीति चोपड़ा, कल्कि कोचलिन और ऋचा चड्ढा को भी देखा गया था। भूमि ने अपनी पहली फिल्म के बाद लगभग एक साल तक किसी और फिल्म में अभिनय नहीं किया था। साल 2017 में भूमि को फिल्म टॉयलेट एक प्रेम कथा में देखा गया था। इस फिल्म में भूमि को अभिनेता अक्षय कुमार के साथ अभिनय करते हुए देखा गया था। फिल्म के निर्माता श्री नारायण सिंह थे, जिन्होंने फिल्म में एक गांव के बारे में दर्शाया गया था जहां लोग टॉयलेट के लिए खेतों का इस्तेमाल किया करते थे। फिल्म में भूमि के किरदार ने अपने घर पर ही एक टॉयलेट बनाने की जिद में अपना ससुराल छोड़ देती हैं। फिल्म में अक्षय के पिता का किरदार अभिनेता सुधीर पांडे ने दर्शाया था, जो कि एक पंडित थे और अपने घर के आंगन में टॉयलेट ना बनाने की जिद में अड़े हुए थे। ये फिल्म कॉमेडी ड्रामा फिल्म थी जिसमें देश के एक बड़े मुद्दे को पेश किया गया था। फिल्म को क्रिटिक्स द्वारा बहुत सराहना मिली थी और भूमि के किरदार की भी सभी ने बहुत तारीफ की थी। फिल्म को दर्शकों द्वारा भी बहुत प्यार मिला और फिल्म ने कुल तीन बिलियन की कमाई के साथ अपना नाम उस साल की ब्लॉकबस्टर फिल्मों की लिस्ट में शामिल किया था। अपनी दूसरी फिल्म में भी सफलता पाने के बाद उन्होंने उसी साल अपनी तीसरी फिल्म को भी दर्शकों के बीच पेश किया था। इस फिल्म का नाम शुभ मंगल सावधान था। फिल्म में भूमि ने एक बार फिर अभिनेता आयुष्मान खुराना के साथ अभिनय किया था। ये फिल्म कॉमेडी ड्रामा फिल्म थी। इसके निर्माता आनंद एल रॉय थे। ये फिल्म स्तंभन दोष के बारे में दर्शाई गई फिल्म थी। फिल्म में एक अलग विषय होने की वजह से फिल्म को क्रिटिक्स ने बेहद पसंद किया था और साथ ही भूमि के किरदार की बहुत सराहना की गई थी और बॉक्स ऑफिस में भी फिल्म ने एक बड़ी कमाई के साथ अपना नाम हिट फिल्मों की लिस्ट में शामिल किया था। साल 2018 में Bhumi Pednekar को फोर्ब्स इंडिया ने अपनी 30 अंडर 30 की लिस्ट में शामिल किया था। उसी साल भूमि को नेटफ्लिक्स सीरीज के लस्ट स्टोरीज में देखा गया था। ये सीरीज जोया अख्तर द्वारा निर्देश की गई सीरीज थी। इस सीरीज में भूमि ने एक नौकरानी का किरदार निभाया था जिसके अपने मालिक के साथ ही अवैध संबंध होता है। इस सीरीज को क्रिटिक्स द्वारा कुछ अच्छी तो कुछ खराब टिप्पणियां थी। हालांकि सीरीज को दर्शकों द्वारा बेहद पसंद किया गया था। साल 2019 में Bhumi Pednekar ने फिल्म सोन चिड़िया में अभिनय किया था। इस फिल्म के निर्माता अभिषेक चौबे थे और फिल्म के मुख्य किरदार के रूप में भूमि के अलावा अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत और मनोज बाजपेयी थे। इस फिल्म में भूमि ने एक युवा गृहिणी की भूमिका निभाई थी। भूमि ने अपने किरदार को एक बेहतरीन तरीके से अभिनय करने के लिए लगभग ढाई महीने की शारीरिक ट्रेनिंग ली थी, जिसमें उन्होंने बंदूक चलाना भी सीखा था। फिल्म को क्रिटिक्स द्वारा अच्छी टिप्पणियां मिली थी, लेकिन फिर भी फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कुछ खास अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाई थी और फिल्म को फ्लॉप लिस्ट में शामिल किया गया था। भूमि की साल 2019 की दूसरी फिल्म का नाम सांड की आंख था, जिसमें उन्होंने अभिनेत्री तापसी पन्नू के साथ अभिनय किया था।
इस फिल्म को हरियाणा की शूटर दादियां चंद्रो तोमर और प्रकाशी तोमर की जीवनी पर दर्शाया गया था। फिल्म में भूमि ने दादी चंद्रो तोमर का किरदार अभिनय किया था और तापसी ने दादी प्रकाशी तोमर का किरदार अभिनय किया था। फिल्म को क्रिटिक्स द्वारा बहुत सराहना मिली थी और साथ ही फिल्म को दर्शकों द्वारा भी अच्छी टिप्पणियां मिली हैं। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म के रूप में सफल होती दिखी है। साल 2019 में फिल्म डॉली किटी और वो चमकते सितारे में अभिनय करते हुए देखा। फिल्म में भूमि के साथ अभिनेत्री कोंकणा सेन शर्मा को भी देखा गया। फिल्म के निर्माता अलंकृति श्रीवास्तव हैं। इस फिल्म को ग्लासगो फिल्म फेस्टिवल 2020 पर स्क्रीन किया गया था। इसी के साथ भूमि को अभिनेता कार्तिक आर्यन और अभिनेत्री अनन्या पांडे के साथ फिल्म पति पत्नी और वो में भी देखा गया। फिल्म में भूमि ने कार्तिक की बीवी का किरदार अभिनय किया है, जो लोगों को बेहद पसंद आया। इसी के साथ भूमि की दूसरी फिल्म का नाम तखत बताया जा रहा है, जिसके निर्माता भी करण जौहर ही होंगे। ये फिल्म एक ऐतिहासिक ड्रामा फिल्म होगी, जिसमें विकी कौशल, रणवीर सिंह, करीना कपूर और आलिया भट्ट के शामिल होने की खबरें भी हैं। Bhumi Pednekar के लव लाइफ की जानकारी अभी फिलहाल किसी के पास मौजूद नहीं है। भूमि के पसंदीदा अभिनेता सलमान खान और शाहरुख खान हैं। अभिनेत्रियों में उनको प्रियंका चोपड़ा बेहद पसंद है। भूमि को अभिनय करने के अलावा पढ़ना और योगा करना पसंद है। भूमि ने एक के बाद एक हिट फिल्मों को दर्शकों के बीच पेश करके बहुत कम समय में ही अधिक लोकप्रियता हासिल की है और दिन प्रतिदिन उनकी लोकप्रियता बढ़ती ही जा रही है। उनके फैंस उनके सभी किरदार को बहुत पसंद करते हुए आ रहे हैं और उम्मीद है कि उन्हें आगे भी उनके द्वारा दर्शाए गए किरदारों को दर्शकों द्वारा भरपूर प्यार मिलता रहेगा। ऐसी ही और BOLLYWOOD इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए।